ऑडियो क्रमांक ग्यारह, पुस्तक का नाम सभ्यता, सज्जनता और सुसंस्कारिता का अभिवर्धन, लेखक ब्रह्मवर्चस। विदेशी वस्तुओं का उपभोग हमारी मानसिक पराधीनता है। भारत जब अंग्रेज़ों का गुलाम था, तब वहाँ व्यापारी अपने देश का निर्मित सामान लाकर बेचा करते थे। ऊँचे दामों पर घटिया माल भी हो तो भारतीय जनता को खरीदना पड़ता। शासक वर्ग अपने देश की बनी वस्तुओं के आगे भारतीय चीज़ें टिकने नहीं देते थे और वह सारा पैसा विदेश चला जाता। इस शोषण चक्र को बंद करने के लिए ही जागरूक और विचारशील लोगों ने स्वाधीनता संग्राम छेड़ा। लोकप्रिय जननेताओं के स्थान पर विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया जाने लगा। विदेशी कपड़ों की होलियाँ जलाई गई। लोगों ने भारत से बन, बाहर बनी हुई वस्तुओं का बहिष्कार किया, केवल इसलिए कि विदेशी व्यापार को निरुत्साहित किया जाए और गरीब देश का पैसा देश में ही रहे। हालाँकि इन सब आंदोलनों का ध्येय भारत को स्वतंत्र कराना था, परंतु स्वतंत्रता प्राप्ति का सबसे बड़ा लाभ भी यही आंका गया था कि हमारे देश का धन हमारे ही राष्ट्र को समृद्ध और उन्नत बनाने में प्रयुक्त हो सके। विदेशी शासन के शोषण चक्र को नष्ट करना एवं राष्ट्र की समृद्धि और विकास के नए द्वार खोलना स्वतंत्रता का प्रमुख लाभ था। स्वतंत्रता प्राप्त हुई, हमें अपने विकास और समृद्धि का आत्माधिकार मिला, परंतु स्वतंत्रता प्राप्त करने के बाद देशवासियों की जिस दिशा में प्रवृत्ति बढ़ी उसे देखकर कहा जाए कि हम अपने प्रयत्न और पुरुषार्थ से प्राप्त की गई उपलब्धि का लाभ नहीं उठा सके तो कोई आश्चर्यजनक बात नहीं है। स्वाधीनता प्राप्त कर लेने के बाद विदेशी वस्तुओं के प्रति जो मोह भारतीय नागरिकों में जागा है उसे देखकर तो यही लगता है कि स्वाधीनता का परिणाम विपरीत हानिकारक ही रहा। पहले लोग शायद किसी दबाव में आकर बाहर की बनी चीज़ें खरीदा करते थे, परंतु अब स्वेच्छा से और वह भी शान समझकर विदेशी माल का उपयोग किया जाता है। यहाँ की बात तो छोड़ छोड़ ही दीजिए, कोई व्यक्ति विदेश भी जाता है तो चिंता यही बनी रहती है कि वहाँ रहकर किसी प्रकार अधिक से अधिक पैसे बचाएँ और उस पैसे से अपनी पत्नी तथा बच्चों के लिए बढ़िया विदेशी साड़ियाँ, वहाँ के बने हुए खिलौने खरीद कर ले आए। इस कारण वह बड़ी कंजूसी से पैसा खर्च करता है तथा विदेशी समाज में वह आदर भी नहीं पा सकता जो कि किसी प्रवासी देशवासी को मिलता है। भारतीय वस्तुओं की ओर जहाँ दूसरे देशों के नागरिक आकृष्ट हो रहे हैं, यहाँ की कलात्मक चीज़ें विदेशी नागरिकों को अपनी ओर आकृष्ट कर रही है। हमारे देश का उत्पादन दूसरे देशों की मंडियों में महत्वपूर्ण स्थान लेता जा रहा है। वहीं एक भारतीय का विदेशी माल के प्रति मोह उसे बौद्धिक दृष्टि से भी और नैतिक दृष्टि से भी बौना बना देता है। इसका अर्थ यही है कि हम राजनैतिक दृष्टि से भले ही स्वतंत्र हो गए हों, मानसिक दृष्टि से अभी भी पराधीन हैं, दास हैं।
इस दासता से चिपके रहने की ही चेष्टा करते रहना और स्वतंत्रता तथा स्वराज्य की प्रशंसा करना, ये दोनों ही असंगतियाँ हर दृष्टि से हास्यास्पद ही लगती है। एक ओर जहाँ भारतीय साड़ियाँ और वस्त्र विदेशी विदेशों में लोकप्रिय हो रही हैं, कांजीवरम और बनारस के जरीदार परिधान जनचर्चा का विषय बने हुए हैं, काश्मीरी हैंड एम्ब्रॉयडरी के पीछे दुनिया दीवानी होती जा रही है, वहीं फ्रेंच शिफॉन और यूरोपियन टेरिलीन, टेरिकॉट तथा नाइलॉन की इच्छा करना कितने छोटे और ओछे मस्तिष्क की उपज है। नेपाल और तिब्बत की सीमा पर बंबई, कलकत्ता और मद्रास के बंदरगाह पर खुलेआम चल रहा, बढ़ रहा तस्कर व्यापार इस बात का स्पष्ट प्रमाण है कि हम विदेशी वस्तुओं के प्रति कितने आसक्त हैं। इस व्यापार के कर्णधार कभी तो कस्टम अधिकारियों की आँखों में धूल झोंकते हैं, कभी पैसे का प्रलोभन देकर उनको अपने तरु मिला, अपनी तरफ़ मिला लेते हैं। यह एक प्रत्यक्ष देशघाती तस्कर व्यापार का धन इस प्रकार चोरी छिपे विदेश जाता रहा है। जो काम अंग्रेज़ 1947 के पूर्व बलपूर्वक करते थे, उसी को आज हम स्वेच्छा से कर रहे हैं। यह कितने शर्म की बात है। इस तस्कर व्यापार को प्रश्रय देता है दैनिक जीवन में विदेशी वस्तुओं का उपयोग करने वाला आम आदमी। जिन कलाइयों पर विदेश में निर्मित घड़ियाँ बंधी, बनती हैं, उनमें से अधिकांश तस्करी द्वारा इस देश में लाई गई हैं। जिन कंधों पर विदेशी ट्रांजिस्टर झूल रहे हैं, उनका एक बड़ा प्रतिशत इस अपराधी पद्धति से भारत में लाया गया है। कहा यह जाता है कि विदेशी माल का प्रयोग हम इसलिए करते हैं कि अपने देश में बनी वस्तुएँ मज़बूत और टिकाऊ नहीं होती। इस समस्या का समाधान दूसरा भी हो सकता है। प्रायः देख, यह देखा गया है कि ऐसी वस्तुओं का में विलासिता के उपकरण ही ज़्यादा होते हैं। दैनंदिन जीवन में उपयोग आने वाली सभी वस्तुएँ या तो गाँव या शहर में ही निर्मित होती हैं तथा अथवा केंद्रीय उत्पादन से ही उन आवश्यकताओं को पूरा किया जा सकता है। कुछ समय के लिए ऐसी वस्तुओं का उपयोग ही रोक दिया जाए जो अपने देश में मज़बूत नहीं बनती तो अब उनकी निर्माता कंपनियाँ शीघ्र ही मनोवांछित उत्पादन देने लगेंगी। दूसरे, यह धारणा भी भ्रम मात्र है कि अपने देश में मज़बूत और ऊँची श्रेणी की का सामान नहीं बनता। जिन देशों की वस्तुएँ हम अच्छी समझते हैं, वे भी यहाँ की बनी हुई वस्तुएँ अपने यहाँ मंगवाते हैं। हमारे देश के हाथकरघा से बने वस्त्रों की बराबरी दुनिया में कोई दूसरा देश नहीं कर सकता। सूती कपड़े ब्रिटेन भारत से मंगवाता है और यहाँ और और ये वहाँ उस भाव में बिकते हैं जितने दाम में हम कि हम यहाँ टेरिलीन और नायलॉन के कपड़े खरीदते हैं। उसके अतिरिक्त भारतीय साइकिलें, सिलाई की मशीनें, बिजली के पंखे, स्टील की चादरें भारी मात्रा में दूसरे देश मंगवाते हैं। कलात्मकता में भारतीय माल की होड़ दूसरा कर ही नहीं सकता। यही कारण है कि यहाँ के खंडहरों की मूर्तियाँ भी विदेशी लोग लाखों रुपयों में खरीदते हैं। फिर अपने देश की चीज़ों में यदि कुछ कमी भी है तो उसका सुधार उनका प्रयोग करने पर ही होगा। एकदम सर्वोत्तम चीज़ बना लेना संभव नहीं। दूसरे राष्ट्र को उन्नति की चरम सीमा पर पहुँचते हैं, उनकी प्रगति का राज सर्वोत्तम चीज़ें नहीं, वहाँ के नागरिकों के हृदय में बसने वाली स्वदेशी वस्तुओं के प्रति प्रेम है।
विदेशी राष्ट्रों का फ़ैशन और विलासिता के अनुकरण की अपेक्षा यदि हम उन सद्गुणों को सीख पाते जिनके बलबूते पर उन लोगों ने अपने देश को ऊँचा उठाया है तो हमारा राष्ट्र स्वाधीनता 25 वर्षों में उन्नति के न जाने किस स्तर को छू लेता। यह स्मरण रखा जाना चाहिए कि राष्ट्र प्रेम के गीत गाकर ही कोई देश ऊँचा नहीं उठा करता। वह ऊँचा उठा है तो वहाँ के देशवासियों की लगन, निष्ठा और ईमानदारी के बलबूते पर। यहाँ की मिट्टी की जय बोलकर राष्ट्रीय उत्तरदायित्वों की इतिश्री नहीं हो जाती। देश, जाति और समाज के जिसमें हम रहते हैं, उसके प्रति हमारे अनेक उत्तरदायित्व हैं और उन्हें पूरा करने के लिए स्वेच्छया होने देने वाले शोषण के इस क्रम को बंद करना ही पड़ेगा।